नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल Vrinderakhi पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि दिवाली वाले दिन हमें किन मंत्रों का जाप करना चाहिए, कौन सी स्तुति करनी चाहिए जिससे माता लक्ष्मी प्रसन्न हो जाएं, भगवान गणेश प्रसन्न हो जाएं और जिस आस्था और जिस इच्छा से हम इनकी पूजा कर रहे हैं वह हमारी इच्छा पूर्ण हो और हम उन्हें साल भर के लिए प्रसन्न कर पाएँ। अगले साल फिर हम प्रयास करेंगे। तो इसके लिए हमें कौन से मंत्र और कौन सी स्तुति करनी चाहिए। देखिए, जिनको तो मंत्र आते हैं वो मंत्र जपते हैं, जो स्तुतियाँ कर सकते हैं वो सुंदर सुंदर स्तुतियाँ हैं हमारे शास्त्रों में, जिसे करके हम देवी देवताओं को प्रसन्न करते हैं। और अगर जिसको कोई मंत्र, कोई भी स्तुति नहीं आती तो उनके लिए नाम मंत्र होता है। जैसे महालक्ष्मी का नाम जपें, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम गंगणपतये नमः। इस प्रकार वो लोग अपनी श्रद्धा के अनुसार नाम मंत्र का जाप कर सकते हैं पूजा करते हुए, पूजा करके बैठकर थोड़ी देर समय देते हुए भगवान के चरणों में हमें उस समय उनकी स्तुति वंदना करनी चाहिए। तो सबसे पहले जो ज़रूरी है मैं आपको बता दूं, जो लोग कर सकते हैं स्वयं करें, जो करवा सकते हैं किसी ब्राह्मण किसी पंडित को बुलाकर, तो किसी ब्राह्मण किसी पंडित जी को बुलाकर वो ये करवा भी सकते हैं लक्ष्मी पूजा, गणेश पूजा और इन स्तुतियों को अपने घर में। तो सर्वप्रथम जो हमें ज़रूर कराना चाहिए वो है गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ। ये हमें स्वयं आता है, स्वयं करें, पूजन करें, गणेश जी का पूजन करके हम उनकी स्तुति करें। अगर नहीं आता तो आप करवाइए किसी से, अगर आप करवा सकते हैं। और उसके बाद है श्री सूक्त का पाठ। ये भी बहुत ही अधिक फलदायी है। इसका पाठ हमें वैसे तो जब भी हो सके हमें करना चाहिए, अगर आपकी lakshmi prapti की इच्छा है तो। नहीं तो आप दिवाली पूजन में तो ये ज़रूर करें, अगर नहीं आता तो ये भी आप करवाएं अगर आप करवा सकते हैं। और कुछ मंत्र मैं आपको बताती हूँ जो आप मंत्र जप सकते हैं। एक माला, तीन माला, जितनी आपकी श्रद्धा हो, जितना आप समय दे सकते हैं लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, तो आपको ये सब प्रयास करने ही पड़ेंगे। तो चलिए मैं आपको कुछ मंत्र बताती हूँ जो साधारण से मंत्र हैं, आपको स्क्रीन पर भी दिखाई देंगे। तो आप इन मंत्रों को जपिए, दिवाली वाले दिन माता लक्ष्मी अवश्य ही प्रसन्न हो जाएंगी। गणेश जी का ओम गंगणपतये नमः, ये सरल मंत्र है, जो कोई स्तुति नहीं आती है तो वो इसे जपें। गणेश जी के मंत्र को बैठकर पूजन के समय पूजा करके बैठ जाएं और फिर जपें। और लक्ष्मी माता का जो है वो मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले ओम ह्रीं श्रीं लक्ष्म्यै नमः, ये मंत्र भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस प्रकार आप इसका उच्चारण करते हुए या फिर जो भी मंत्र हैं, अगर आप बिना उच्चारण के मंत्र जपते हैं तो उसका फल अधिक होता है, यानी कि बिना बोले हुए मन ही में उसका हम जाप करते हैं माला लेकर बैठकर, तो उसका अधिक फल होता है। तो जैसे आप हल्के हल्के होठों को हिलाते हुए जो किसी को सुनाई ना दे तो इस प्रकार भी जप सकते हैं, ज़ोर ज़ोर से भी जप सकते हैं। जो अधिक फल है वो मानसिक मंत्र जप का होता है। उसके बाद धीरे धीरे जिसमें हमारे होठ हिलते हैं और किसी को सुनाई नहीं देता, उसके बाद फिर उच्चारण जैसे भी आपकी है श्रद्धा संभव वो करें आप। दूसरा मंत्र है ओम श्रीं महालक्ष्मी नमः। तो इस मंत्र को भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसका भी आप जाप कर सकते हैं दिवाली वाले दिन। तीसरा मंत्र है ओम ह्रीं श्रीं क्लीं महालक्ष्मी नमः। ये भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस मंत्र का भी आप जाप दिवाली वाले दिन कर सकते हैं। चौथा मंत्र मैं आपको बताती हूँ, जो साधारण है, जो किसी मंत्र का जाप नहीं कर सकते तो वो इस मंत्र का जाप करें, ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। इस प्रकार वह माता लक्ष्मी के नाम मंत्र का जाप करें। और जो स्तुति मैं आपको बताती हूँ माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, तो एक तो मैंने आपको श्री सूक्त का पाठ बताया, एक बहुत ही सरल है, वो है महालक्ष्मी अष्टकम। एक है अष्टलक्ष्मी, उसमें आठों प्रकार की लक्ष्मी की अलग अलग छोटी छोटी लाइनें बोलकर स्तुति है। तो अष्टलक्ष्मी स्तोत्र का भी पाठ आप कर सकते हैं, इसको आप याद भी कर सकते हैं, आप नित्य कर सकते हैं, बहुत बड़ा नहीं है। और महालक्ष्मी अष्टकम, अष्टलक्ष्मी और श्री सूक्त, ये सब जो हैं आप lakshami prapti के लिए, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए दिवाली वाले दिन ज़रूर करें। और जो नाम मंत्र है, अगर आपको कुछ नहीं आता, आप नाम मंत्र का जाप करें, श्रद्धा भाव से माता की पूजा अर्चना करें, गणेश जी की पूजा अर्चना जरूर करें। तो ये थी दिवाली वाले दिन हमें कौन सी स्तुति मंत्रों का जाप करके भगवान गणेश को, माता लक्ष्मी को प्रसन्न करना है, इसके बारे में जानकारी। तो इसी प्रकार व्रतों त्योहारों से जुड़ी हुई जानकारी, मंत्रों से जुड़ी हुई जानकारी और भी बहुत सारे उपाय मेरे चैनल पर आपको मिलती रहते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।